तो पिछले एपिसोड में मुडे सिंह सिंगयुन के सामने आ गया था, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो इसके साथ में अजीब तरीके से बात करने लगा था और उससे कहने लगता है कि क्या तुम मुझे जानते हो और इसके अलावा क्या तुम्हें मेरे ग्रैंडपा के बारे में कुछ पता है। तब इसके ऐसे बात को सुनकर सिंगयुन उससे कहता है कि तुम्हारी यह प्रॉब्लम बहुत ही बड़ी है, जिसके वजह से मैं इसके बारे में तुम्हें कोई भी जवाब नहीं दे पाऊंगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर तुम अपने ग्रैंडपा के बारे में बहुत कुछ जानना चाहते हो तब इसके लिए तुम्हें अपने ग्रैंडमा से पूछना चाहिए, क्योंकि तुम्हारी ग्रैंडमा को तुम्हारे ग्रैंडपा के बारे में बहुत ही अच्छे से पता होगा और इसीलिए तुम इसके बारे में अपने ग्रैंडमा के पास जाकर पूछो। अब इसके बारे में सुनते ही मूडे सिंह इसके ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया था, क्योंकि इस बात से उसकी यहाँ पर बहुत ज्यादा बेइज्जती हो गई थी। इसी के साथ वो सिंगजुन के ऊपर अटैक करने के लिए अपने एक आदमी को भी भेज देता है जिसका नाम गुमैन था। और अब इसे देखते ही सभी लोग काफी परेशान हो गए थे, क्योंकि असल में उसके पास में बारबेनियन वाली मार्शल स्पिरिट थी और इसके अलावा उसकी कल्टीवेशन निर्वाणा रिल्म के सबसे हाई लेवल में पहुंच गई होती है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि योयो भी इसके बारे में सिंगयुन को बताने लगा था और उसे कहता है कि एम्परर वू के नीचे वाले जितने भी कल्टीवेशन लेवल हैं उसमें ऐसे लेवल वाले आदमी को सबसे पावरफुल माना जाता है, क्योंकि अब गुमैन की कल्टीवेशन बेस निर्वाणा रिल्म के लेवल नाइन में पहुंच गई है। इसके अलावा इसके पास में बारबेरियन वाली मार्शल स्पिरिट है, जिसके वजह से एम्परर वू के अलावा कोई भी इसे नहीं हरा पाएगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि खुद सिंगयुन भी इस बात से पूरी तरह हैरान हो गया होता है और कहने लगता है कि इसकी फिजिकल बॉडी तो सच में बहुत ज्यादा ताकतवर है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यो यो गुमैन के बारे में उसे और भी अच्छे तरीके से बताने लगा था और कहने लगता है कि आज तक आमने सामने वाले फाइट में इसे कोई भी नहीं हरा पाया और ना ही कोई इसके सामने ज्यादा समय के लिए टिक पाया। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि गुमैन भी अब इसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गया था और इसीलिए वो इसमें बिना देरी किए तुरंत इसके ऊपर अपने पावर का यूज करके अटैक करने आ जाता है। यह देख सिंगजुन भी कहने लगता है कि यह तो निर्वाणा रिल्म वाली टेक्निक है जो कि बहुत ही ज्यादा रेयर है और इसके अलावा इसके पास में तो वायलेट स्वॉर्ड स्किल भी है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि सिंगजुन इसके सामने ऐसे ही हार नहीं मानना चाहता था और वो भी तुरंत अपने स्वॉर्ड को लेकर इसके ऊपर अटैक करने के लिए चला जाता है। अब इस तरह से हम देखते हैं कि इनके बीच में बहुत ही शानदार मुकाबला होने लगा था, जिसे देख सभी लोग पूरी तरह से हैरान होने लगे थे, क्योंकि वे बहुत अच्छे से जानते थे कि उसके सामने किसी का टिक पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। लेकिन इसके बाद भी सिंगयुन उसके सामने फाइट करने के लिए चला गया था। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सिंगयुन ने गुमैन के अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लिया था, जिस बात के वजह से सभी लोग पूरी तरह से हैरान हो गए होते हैं और काउबॉय इसके बारे में कुछ बात करने के लिए सिंगयुन के पास में आता है। इसके बाद वो उससे पूछता है कि बॉस क्या आपका हाथ सही है। तभी योयो कहने लगता है कि मैंने तो इसके बारे में कभी उम्मीद ही नहीं किया था, लेकिन असल में बॉस की फिजिकल बॉडी भी सच में बहुत ही ज्यादा ताकतवर है, क्योंकि उसने तो गुमैन के अटैक को भी इतने आसानी से रोक दिया, जिस बात से पता चलता है कि सिंगयुन भी काफी पावरफुल है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि खुद गुमैन भी इस बात से पूरी तरह हैरान हो गया था और कहने लगता है कि मेरे अटैक में तो इतनी सारी डिस्ट्रक्टिव पावर है जबकि इस लड़के के पास में तो केवल यिन यांग रिल्म वाली कल्टीवेशन बेस है और इसके बाद अभी भी वो मेरे सामने ज़िंदा है। अब इसके बारे में सोचकर वो कहने लगता है कि यह चीज तो मेरे लिए बड़े शर्म की बात है और इसीलिए वो फिर से सिंगजुन के ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि सिंगजुन भी इसका सामना करने के लिए रेडी हो गया था और वो अभी भी इसके सामने इतने आसानी से हार नहीं मानना चाहता था। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि गुमैन अपने मार्शल स्पिरिट के साथ साथ में अपने किसी मार्शल स्पिरिट टेक्निक का भी यूज़ करने लगा था, जिसके वजह से इसके पास में एडवांस लेवल वाली अटैक पावर आ गई थी और इसका यूज़ करके वो सिंगयुन के ऊपर अटैक करने वाला था। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि सिंगयुन भी इसके हर एक एक्शन को बड़े ध्यान से देख रहा होता है और कहने लगता है कि इसके पास में तो ऐसे सिक्स टेक्निक होंगे जिसका यूज़ करके वो एम्परर वू को भी बहुत आसानी से शानदार टक्कर दे पाएगा। और अब इतनी बात कहने के बाद वो अपने पावर का यूज़ करके इसके अटैक को रोक देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से गुमैन की हैरानी और भी ज़्यादा बढ़ गई थी और वो कहने लगता है कि ऐसा होना तो इम्पॉसिबल है, क्योंकि कोई भी मेरे अटैक को इतनी आसानी से नहीं रोक पाएगा। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि इस बात से खुद मूडे सिंह भी हैरान हो गया था और कहने लगता है कि इस लड़के के पास में केवल यिन यांग रिल्म वाली कल्टीवेशन है, लेकिन इसके बाद भी उसने गुमैन के अटैक को इतने आसानी से कैसे रोक दिया। वहीं उधर गुमैन अभी भी अपने अटैक का यूज़ करके सिंगयुन का कुछ भी नहीं कर पाया था, जबकि सिंगयुन ने अपने पावर का यूज़ करके इसके अटैक को बहुत आसानी से रोक दिया होता है। यह देख योयो कहने लगता है कि मुझे तो अपने आँखों के ऊपर यकीन ही नहीं हो रहा, क्योंकि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरे बॉस इतने ज़्यादा पावरफुल हैं और इसी वजह से उसे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर यहाँ पर हो क्या रहा है। तभी सिंगुन गुमैन से कहने लगता है कि तुम्हारा यह अटैक तो सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन अब मेरे अटैक से बचने की बारी तुम्हारी है। और अब इतनी बात कहकर वो अपने पावर का यूज़ करके इसके ऊपर अटैक करने लगा था, जिसके बाद हम देखते हैं कि गुमैन इसके वजह से पीछे की तरफ़ चला गया था और यह चीज़ अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है। वहीं उधर काउबॉय भी कहने लगता है कि हमारा बॉस तो सच में क्रेजी हो गया है, क्योंकि उसने गुमैन के फुल पावर वाले दो अटैक को बहुत आसानी से रोक दिया, जो कि उसके पूरे लाइफ टाइम के लिए काफ़ी है। लेकिन इसके बाद अभी भी वो गुमैन के साथ में फाइट करना चाहता है। इसके बाद हम देखते हैं कि सिंगुन फिर से अपने पावर का यूज़ करके गुमैन के ऊपर अटैक करने के लिए चला गया था, लेकिन गुमैन इस बार इसका सामना करने के लिए रेडी था, जिसके वजह से वो इस बार इसके अटैक को रोक देता है। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि सिंगुन इसके सामने हार नहीं मानना चाहता था और वो लगातार इसके अटैक से अपने आप को बचाकर इसके ऊपर अटैक करना शुरू कर देता है। अब इस तरह से हम देखते हैं कि इन दोनों के बीच में बहुत ही शानदार फाइट होने लगी थी, जहां पर दोनों अपने अपने ताकत का यूज़ करके एक दूसरे के ऊपर अटैक करने लगे थे।
और तभी अचानक से गुमैन अपने किसी खतरनाक पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि सिंगुन इसके सामने हार नहीं मानना चाहता था और वो भी अपने किसी पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है। अब इसी के साथ हम देखते हैं कि वो इसके अटैक को डिस्ट्रॉय करके इसके पास में भी आ गया था और गुमैन यहाँ पर बड़े मुश्किल से खुद को जख्मी होने से बचा पाता है। अब इस बात के वजह से गुमैन की हैरानी और भी ज्यादा बढ़ती ही जा रही थी और वो कहने लगता है कि जब कोई लगातार अपने पावर का यूज करके किसी के ऊपर अटैक करता है तब इसके वजह से उसकी ताकत धीरे धीरे कम होने लगती है। लेकिन यहाँ पर यह चीज तो पूरी तरह से उल्टा हो गया है, क्योंकि इस लड़के की ताकत धीरे धीरे और भी ज्यादा ताकतवर होती जा रही है। लेकिन हम देखते हैं कि उसे इसके बारे में कुछ भी समझ नहीं आ रहा था और इस बात के वजह से वो काफी परेशान हो जाता है। यह देख सिंगुन उससे कहता है कि क्या हुआ, क्या तुम्हें समझ में नहीं आ रहा कि मेरा अटैक इतना ज्यादा पावरफुल कैसे होता जा रहा है। अब इस तरह से हम देखते हैं कि इन दोनों के बीच में फिर से बहुत ही शानदार मुकाबला होने लगा था, जहां पर सिंगुन अब गुमैन के ऊपर भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा था और वो देखते ही देखते इसको हराकर इसके तलवार को इसके हाथ से अलग कर देता है। अब इस तरह से उसने गुमैन को यहाँ पर बहुत ही आसानी से हरा दिया था, जिसे देखते ही यो यो बहुत ही ज्यादा खुश हो गया होता है और कहने लगता है कि मुझे इस बात पर तो यकीन ही नहीं होता, लेकिन इस बात से ऐसा लगता है कि अब हमारे टीम का अच्छा टाइम आने वाला है और मुझे यकीन है कि अब हमारी टीम कुछ समय में बहुत ज्यादा पावरफुल बन जाएगी। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सिंगू ने गुमैन के तलवार को अपने हाथ में ले लिया था, जहां पर उसे पता चलता है कि यह तो बहुत ही ज्यादा भारी है और इसके अलावा यह फ्लेमिंग स्वॉर्ड सच में बहुत ही ज्यादा पावरफुल भी है। लेकिन उसे लग रहा था कि गुमैन इसके फुल पावर को अच्छे तरीके से यूज नहीं कर पा रहा था, नहीं तो वो इसके सामने इतने आसानी से नहीं जीत पाया होता। लेकिन आखिरकार हम देखते हैं कि गुमैन इसके सामने कुछ भी नहीं कर सकता था, जिसके बाद सिंगुन उससे कहता है कि सबसे पहले तुमने ही मेरे ऊपर अटैक किया था, इसलिए मैं तुम्हारे फ्लेमिंग स्वॉर्ड को ट्रॉफी के रूप में अपने पास में रख लेता हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर मूडे सिंह को इसके ऊपर गुस्सा आता है और वो उससे कहता है कि तुम हमारे सामने इतने अरोगेंट बनने की कोशिश मत करो, क्योंकि अभी भी इस दुनिया में तुमसे ज्यादा पावरफुल लोग हैं और इसीलिए अगर तुम चाहते हो तो तुम इस तलवार को अपने साथ में लेकर चले जाओ। तब इसकी बात सुनकर सिंगुन उससे कहता है कि क्या आप तुम मेरे साथ में फाइट करना चाहते हो, लेकिन इस पर मूडे सिंह उससे कहता है कि तुम अभी मेरे साथ में फाइट करने के काबिल नहीं हो, क्योंकि मेरे सामने तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे और मैं तुम्हें बहुत ही आसानी से हरा दूंगा। अब इतनी बात कहने के बाद मूडे सिंह अपने लोगों के साथ में यहाँ से जाने लगा था, जिसके बाद काउबॉय सिंगुन से कहता है कि मैं भी अब इसके बारे में कुछ नहीं जानता कि वे लोग अब हमारे खिलाफ में क्या करने वाले हैं। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि सिंगुन इनके सामने कुछ बातें करने लगा था, लेकिन वे लोग इसके बाद के असली मतलब को समझ नहीं पाए थे और इसीलिए काउबॉय सिंगुन से कहता है कि आखिर आपके कहने का मतलब क्या है। तब इस पर योयो उससे कहता है कि बॉस का मतलब था कि अभी हमें इसके बारे में सोचकर बहुत ज्यादा खुश नहीं होना चाहिए। जिसके बाद सिंगजुन कहता है कि मेरे पास में तो अभी उतनी ज्यादा कैपिटल नहीं है, लेकिन अगर इसके बाद भी मुडे सिंह मेरे साथ में कोई गेम खेलना चाहता है तो फिर मैं भी इसके लिए पूरी तरह से रेडी हूँ। और चलो देखते हैं कि कौन किसके ऊपर हंसता है। जिसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है।